अभी त्यौहार का सीज़न चल रहा है। अब दिवाली में भी तो साफ़ सफाई भी होती है, साफ़ सफाई भी होते रहेगी, हमारी मिठाइयाँ भी बनते रहेंगे। इसीलिए इस रेसिपी आप इसे झटपट बना के आप इसे स्टोर रख सकते हैं स्टोर करके। इसे बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल, बहुत जल्दी बन के भी तैयार हो जाता है। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आज हम बना रहे हैं शकरपारे। सबसे पहले इसके लिए हम बनाएंगे एक बाउल लेंगे, बड़ा सा बाउल। अब इसमें हम डालेंगे मैदा। मैदा हमने चार बड़े चम्मच ले रहे हैं। चार बड़े चम्मच अगर आप ले रहे हैं तो एक कप यानी ढाई सौ ग्राम अगर ग्राम के हिसाब से अगर ले तो। अब इसमें थोड़ी सी डालेंगे नमक। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे दो चम्मच घी। घी को आप गर्म करके भी डाल सकते हैं। हमने ऐसे ही इसे हम डाल रहे हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे यानी मैन करेंगे इसे अच्छे से हाथ में इसे अच्छी तरह से इसे घिसते हुए इसे अच्छे से मैदे के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से इसे मिक्स कर लेनी है। अब ये जब मिक्स हो जाए, अब इसमें डालेंगे पानी। पानी बिल्कुल ही थोड़ा थोड़ा ही डालना है, ज़्यादा एकदम से ना डाल दें, नहीं तो आपके जो मैदा आटा है वो एकदम से गीला हो जाएंगे। इसमें बहुत ही कम पानी लगता है। अब इसी तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आटे को हमने ये देखिए गूंथ लिया है, जो मैदा को। अब इसे हम कवर करके रख लेंगे। चलिए तब तक हम गैस ऑन करके कढ़ाई हमने गरम कर लिए, उसमें हम डाल लेंगे तेल। जब तक ये तेल हमारा गर्म हो रहा है, चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। दोबारा हम इसे कवर कर लेंगे और इसे मैदा को अच्छे से दोबारा हम गूंथ लेंगे। अब चक्की लेंगे, एक बेलन लेंगे। अब इसे हम दो हिस्सा में कर लेंगे। इस तरह से एक लोइयाँ तैयार कर लेंगे। अब थोड़ी सी इसमें ऑयल ग्रीस कर लेते हैं और दोनों साइड इस तरह से ऑयल लगा लेंगे। आप चाहे तो ऑयल के बदले में थोड़ी सी इसमें मैदा डाल के आप इस तरह से इसे आप इसे बेल सकते हैं। जैसे आपको आसान लगे आप उसी हिसाब से इसे तैयार कर लीजिए। और इसे हम थोड़ी सी स्क्वायर शेप में इसे बेलेंगे। देखिए इस तरह से इसे बेल लेने हैं। जैसे भी कैसे भी आप बेल लीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस इसे आप अपने पसंद के हिसाब से भी आकार भी आप इसे वैसे बना सकते हैं। हमने थोड़ी सी इस तरह से स्क्वायर में हम इसे बेल रहे हैं।
अब इसे हम कटिंग कर लेंगे। जो चाकू है उसमें थोड़ी सी ऑयल ग्रीस कर लेंगे ताकि ये चिपके ना। और साइड से ये हमने इसे काट के निकाल दिया, इस साइड से भी हम इसे निकाल लेंगे और इसे इस तरह से साइड से इसे हटा लेंगे और इसे हम इस तरह से पीसेस कर लेंगे। पीसेस अपने पसंद के हिसाब से छोटे बड़े जैसे आपका अच्छा लगे आप उसी हिसाब से अपने हिसाब से आप इसे कट कर सकते हैं। ये देखिए, अरे इसी तरह ये देखिए इतने मोटी थोड़ी सी बनाने भी चाहिए, ज़्यादा पतली भी नहीं करनी है। और इसी तरह ये हमने सभी का काट के इसे निकाल लिए हैं। अब इसे एक प्लेट में रखते जाएंगे। ये देखिए इसे हम साइड कर लेंगे और बाकियों को भी हम इसी तरह से इसे बना लेंगे। इसे भी इसी तरह से बेल के इसे इसे काट लेंगे। जो एक्स्ट्रा जो बच जाता है उसे भी आप इसी तरह से फिर इसे इकट्ठा करके फिर बेल के आप इसे कट कर सकते हैं इसी तरह से। और इसी तरह सभी को हमने काट के इसे प्लेट में एक रख लिए हैं। ये देखिए, अब इधर जो हमने तेल गरम करके रखा था, तेल भी हमारा गरम है, उसे हम फ्राई कर लेंगे। इसे ज़्यादा हाई फ्लेम में भी ना भुने, मीडियम यानी, और नहीं तो आप इसे लो फ्लेम में भुनिए ताकि अंदर से अच्छे से पक जाए। अगर हाई फ्लेम में आप इसे भून लेंगे तो ऊपर से पक जाएगा लेकिन अंदर कच्चा रह जाएगा। इसीलिए इसे थोड़ी सी लो फ्लेम में भुनिए या मीडियम फ्लेम में भुनिए ताकि अंदर से भी अच्छे से पक जाए और अच्छे से क्रिस्पी जैसे बन के ये तैयार हो जाए। और ये देखिए, इसी तरह से थोड़ी सी हल्की सी ब्राउन कलर होने तक तो इसे इस तरह से फ्राई कर लेनी है। अब इसे एक बाउल में निकाल के रख लेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हमने इसे रख लिए। अब इसी तरह बाकी सभी को हम इसे भी फ्राई कर लेंगे। इसे भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। हल्की सी ब्राउन कलर होने तक तो इसे भी फ्राई करेंगे। और ये देखिए, हमारे हल्की सी ब्राउन कलर हो गया है। अब इसे हम निकाल के रख लेते हैं साइड पे। एक कढ़ाई हमने गरम कर लिया, उसी में हम डालेंगे एक कप चीनी, एक कप से थोड़ी सी ज़्यादा पानी। अब इसे हम चलाएंगे और अच्छे से एक उबाल आने देंगे चीनी को।
अरे ये देखिए हमारे चीनी उबाल आ गया है। इसे बाल हल्की सी जैसे चिपचिपापन होता है, ये देखिए इतना। इसे भी और थोड़ी सी इसे हम करेंगे और थोड़ी सी गाढ़ा करेंगे। ये देखिए इस तरह से ज़्यादा चाशनी जैसे ये नहीं करनी है, बस हल्की सी थोड़ी सी चिपचिपाहट पर जैसे होता है उतना हो जाए। तब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी इलायची पाउडर। इलायची पाउडर ऑप्शनल है, आप चाहे तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें जो हमने फ्राई करके रखा था इसे हम डाल लेंगे इसमें और इसे अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। इसे इसी तरह से चलाते हुए रहना, इसे छोड़नी नहीं है। इसे अच्छे से जब मिक्स हो जाए गैस फ्लेम ऑफ कर दीजिए और इसे इसी तरह से चलाते हुए इसे ठंडा होने देनी है। इसे चलाते हुए इसे ठंडा होने देनी है, बिल्कुल छोड़े ना। अगर बिल्कुल छोड़ देंगे तो ये जो हमारा चीनी है ये इकट्ठा जम जाएँगे, तो इसीलिए इसके ऊपर अच्छे से परत आएँगे नहीं। और इसे देखिए गैस से नीचे हमने उतार लिया और इसी से चलाते हुए जैसे आप चलाते रहेंगे ऐसे ऐसे आप देखेंगे इसके अंदर एक मोटी सी लेयर सी चीनी जो होता है, जो मार्केट में जैसे देते हैं ना, हमें ये करके बना के रखे रहते हैं मिठाइयाँ तैयार करके, सेम उसी तरह ये बन के तैयार हो जाएँगे। ये देखिए आप देख सकते हैं जैसे जैसे ये ठंडा हो रहा है जैसे ये चीनी का जो पानी है, जो चीनी हमने ये किया था इसके ऊपर देखिए वाइट सी कलर से आ गई है, लेयर बन के तैयार हो गया है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे, एक प्लेट में हमने यह निकाल रहे हैं। आप इसी रेसिपी को एक बार बना के आप इसे पाँच छः महीने तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। कंटेनर में भर के बिल्कुल ख़राब नहीं होता है, बहुत दिन तक ये चल जा सकता है। एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर। I hope कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। हमारे इस तरह के और नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। हमारे वीडियो देखने के लिए thank you so much.